The mean of 100 observation was found to be 40. Later on, it was discovered that a score of 27 was misread as 57. Find the correct mean. 100 observation का Arithmetic Mean निकाला गया, Mean निकाला गया और वो 40 आया, ठीक है। बाद में पता चला कि कोई एक नंबर था एक्चुअली में 27 जिसकी जगह पर 57 पढ़ लिया गया, ठीक है। मीन्स 27 की जगह पर 57 यूज करके कैलकुलेशन किया गया, ठीक है। सो Arithmetic Mean ये जो 40 आप देख रहे हो ये बेसिकली क्या है, ये रॉन्ग कैलकुलेशन है। क्यों रॉन्ग कैलकुलेशन है? क्योंकि score 27 was misread as 57, means 27 actually होना चाहिए, कोई एक observation 100 में था जो कि 27 होना चाहिए था, उसकी जगह पर 57 लिख दिया गया और कैलकुलेशन कर दिया गया, ठीक है। सो बोल रहा है कि find correct mean, correct mean कैसे निकालेंगे, ठीक है। सो देखिए Mean, Arithmetic Mean formula क्या होता है, that is equal to sum of, sum of all observation, observation divide by, divide by number of observation या total number of observation, number of observation. ये फॉर्मूला Arithmetic Mean का या Mean का हम लोग बोल सकते हैं होता है, ठीक है। सो कितना नंबर है, 100 नंबर है, 100 observation है जिसका Arithmetic Mean 40 आया, ठीक है। सो हम लोग क्या करेंगे, इसमें पुट करेंगे, Mean क्या है, 40 है, ठीक है। Sum of all observation, sum of all observation ये हम लोग क्या करेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। नंबर ऑफ observation कितना हो जाएगा, 100 है, सो 100 हम लोग यहाँ पुट कर देंगे। सो कितना आ गया हमारे पास, sum of, sum of all observation, sum of all observation ये हमारे पास आ गया 40 into one hundred, that is 4000, ठीक है। बट ये जो सम ऑफ ऑल observation देख रहे हो इसमें एक कोई डेटा है जो 27 की जगह 57 लिखा गया है, ठीक है। मीन्स एक्स वन से एक्स टू इस तरह से हमारे पास एक्स नाइन्टी नाइन, एक्स हंड्रेड है ना, ये 100 observation है, ठीक है। इसमें से कोई भी एक observation जो है वो एक्चुअली 27 होना चाहिए था, लेकिन उसकी जगह पर 57 लिखा गया, तो करेक्ट करना है। तो करेक्ट हम लोग कैसे करेंगे, जो सम ऑफ ऑल observation आया है इसमें से सबसे पहले क्या करेंगे, जो रॉन्ग observation था उसको हम लोग माइनस कर देंगे। तो जैसे ही रॉन्ग observation को माइनस कीजिएगा इस सम में से, मीन्स इसमें से एक आप हटाइएगा, एक observation को आप डिस्कार्ड कीजिएगा, सो बचेगा नंबर ऑफ observation कितना, 99 बच जाएगा, है ना। लेकिन observation तो 100 है, तो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जो करेक्ट observation होना चाहिए उसको ऐड कर देंगे। कहने का मतलब है जो सम ऑफ ऑल observation है उसमें हम लोग 57 उसे सब्ट्रैक्ट करेंगे, सम ऑफ ऑल observation से 57 सब्ट्रैक्ट करेंगे, then actual observation जो 27 होना चाहिए उसको हम लोग ऐड कर देंगे, ठीक है। देन डिवाइड बाई 100 ही रहेगा, ठीक है। So new mean, new mean है ना, और correct Mean हम लोग निकालते हैं, न्यू Mean और correct Mean क्या होगा। So that is equal to same formula लगेगा, sum of all observation, sum of all observation divide by number of, number of observation, ठीक है। अब सम ऑफ ऑल observation को हम लोग करेक्ट करते हैं, correct sum of all observation क्या हो जाएगा, so that is sum of all observation जो ओल्ड है, ठीक है, इसमें से हम लोग क्या करेंगे, माइनस कर देंगे रॉन्ग observation, रॉन्ग observation, उसके बाद क्या करेंगे, प्लस कर देंगे इसमें जो करेक्ट observation होना चाहिए था, ठीक है, divide by same number of observation, ठीक है। सो ये करेक्ट हो जाएगा। सो ओल्ड observation क्या है, ओल्ड observation देखिए, सम ऑफ ओल्ड observation जो है दैट इज हम लोगों ने 4000 निकाला है, ठीक है। सो 4000 लिख दीजिए, माइनस रॉन्ग observation 57 है, 57 को माइनस कर दीजिए, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे, करेक्ट ऐड कर देंगे 27 डिवाइड बाई सेम 100 ही रह जाएगा, ठीक है। सो अब देखिए कितना हो जाता है, 4000, ठीक है, माइनस 57 में से 27 माइनस कर दीजिए, सो बच जाएगा कितना, 30 डिवाइड बाई 100, ठीक है। सो इसको माइनस कीजिए, कितना आ जाएगा, 3970 divide by 100, so this is 39.7, है ना। सो ये correct Mean हमारे पास होगा, correct Mean, ठीक है। ऐसे भी अगर आप लोग ध्यान से observation को देखिएगा, देखिए इनिशियल observation क्या है, सॉरी इनिशियल Mean कितना है, 100 का 40 है, ठीक है, और इसमें जो रॉन्ग observation था दैट इज 57। सो कहने का मतलब 57 जब रॉन्ग observation लिए थे तो 40 है Mean, है ना, और एक्चुअल में observation क्या है, 27 है। तो जब इसको सब्ट्रैक्ट करके 27 ऐड कीजिएगा सो टोटल सम तो डिक्रीज हो जाएगा। सो टोटल सम अगर डिक्रीज होगा तो ऑब्वियसली उसका Mean भी जो है वो डिक्रीज हो जाएगा। सो इनिशियल Mean देखिए 40 है और फाइनल Mean जो है दैट इज 39.7, ठीक है। So this is the correct Mean and this is the method to calculate the result of this sum.